लिस्ट का आर्थ होता है सूची बद करना, सूची, किनारा, तालिका, दर्ज करना, अभिलाशा करना, जुकना, लिपी बद करना. यानि इसका मतलब है किसी भी चीज़ को क्रम बद करके बोला जाए, लिखा जाए तो उसे हम लिस्ट कहते हैं. एक बार इन सेंटेंसिज को पढ़ लेते हैं, He gave me a list of their forthcoming books, उन्होंने मुझे अपनी आने वाली किताबों की एक सूची दी, Shall I add your name to the list, क्या मैं आपका नाम सूची में जोड़ दूँ? अपनी इंगलिश को और अच्छा करने के लिए, आप हमारे चैनल के होम पेज पर जाकर और भी वीडियोज देख सकते हैं, और आगया आने वाली ऐसी ही वीडियोज को देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें.